नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। manish kashyap के मामले में supreme court में सुनवाई हुई, जहां अगली सुनवाई अट्ठाईस अप्रैल को निर्धारित की गई है। बताते चले कि तमिलनाडु मामले को लेकर फर्जी वीडियो बनाने के आरोप में manish kashyap की गिरफ्तारी हुई है और उन पर NSA लागू किया गया है, जिसको लेकर supreme court में जब सुनवाई हुई तो supreme court के चीफ जस्टिस भी हैरान रह गए। दरअसल manish kashyap ने supreme court में याचिका दायर की थी कि उनके उनसे जुड़े सारे मामलों को एक साथ क्लब कर दिया जाए और सभी मामलों की सुनवाई एक ही जगह, एक ही समय, एक ही कोर्ट में हो, जिसको लेकर सुनवाई खत्म हो चुकी है और अगली सुनवाई की तारीख अट्ठाईस अप्रैल निर्धारित की गई है। लेकिन इसी बीच supreme court के चीफ जस्टिस इस बात से हैरान है कि आखिरकार manish kashyap पर NSA क्यों, किस बात का प्रतिशोध लगाया जा रहा है। उन्होंने तमिलनाडु सरकार को नोटिस भेज उससे जवाब मांगा है। दरअसल supreme court ने शुक्रवार को manish kashyap की याचिका पर सुनवाई की। इस दौरान supreme court ने तमिलनाडु सरकार को निर्देश दिया कि दक्षिणी राज्य में प्रवासी मजदूरों पर हमले के फर्जी वीडियो प्रसारित करने के आरोप में गिरफ्तार यूट्यूबर manish kashyap को मदुरई केंद्रीय कारागार से स्थानांतरित न किया जाए। प्रधान न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ और न्यायमूर्ति पी एस नरसिम्हा की पीठ ने राष्ट्रीय सुरक्षा कानून NSA के तहत अपनी हिरासत को चुनौती देने वाली कश्यप की याचिका पर तमिलनाडु और bihar सरकार को नोटिस जारी किया। पीठ ने कहा, अनुच्छेद बत्तीस के तहत मांगी गई राहत के अलावा याचिकाकर्ता ने राष्ट्रीय सुरक्षा कानून के तहत उसके खिलाफ जारी हिरासत के आदेश को भी चुनौती दी है। याचिकाकर्ता को याचिका में संशोधन करने की अनुमति दी जाती है। संशोधन याचिका पर नोटिस जारी करें। पीठ ने कहा कि हम याचिकाकर्ता को मदुरई केंद्रीय कारागार से स्थानांतरित न करने का निर्देश देते हैं। मामले की आगे की सुनवाई अट्ठाईस अप्रैल को की जाएगी। गौरतलब है कि manish kashyap की ओर से पेश वकील सिद्धार्थ दवे ने कहा कि उनके मुवक्किल के खिलाफ NSA के तहत मामला दर्ज किया गया है। यूट्यूबर के खिलाफ तमिलनाडु में छह और bihar में तीन प्राथमिकियां पहले से ही दर्ज है। चीफ जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ ने इस पर हैरानी जताते हुए कहा कि उसके खिलाफ NSA, इस व्यक्ति के खिलाफ ऐसा प्रतिशोध क्यों? तमिलनाडु सरकार की ओर से पेश हुए वकील कपिल सिब्बल ने कहा कि कश्यप ने यह दावा करने वाले फर्जी वीडियो बनाए कि bihar के प्रवासी मजदूरों पर तमिलनाडु में हमले किए जा रहे हैं। सिब्बल ने कहा कि उसके साठ लाख फॉलोअर्स है, वो एक राजनेता है, उसने चुनाव लड़ा है, वो कोई पत्रकार नहीं है।
सिब्बल ने मामलों को bihar स्थानांतरित करने का विरोध करते हुए कहा कि दक्षिणी राज्य में किए गए साक्षात्कारों को आधार पर तमिलनाडु में प्राथमिकी दर्ज की गई है। supreme court ने ग्यारह अप्रैल को तमिलनाडु और bihar सरकार को नोटिस जारी कर यूट्यूबर manish kashyap की याचिका पर एक सप्ताह के भीतर जवाब देने को कहा था। सिब्बल ने कहा कि कश्यप को NSA के तहत हिरासत में लिया गया है और उन्होंने जवाब दाखिल करने के लिए समय मांगा है। बहरहाल कश्यप की ओर से पेश हुए वकील ने कार्रवाई के एक ही कथित कारण को लेकर उसके खिलाफ दर्ज कई प्राथमिकियां रद्द करने का अनुरोध करते हुए शीर्ष अदालत को बताया था कि उनके मुवक्किल पर अब NSA के तहत मामला दर्ज किया गया है। मदुरई के पुलिस अधीक्षक शिव प्रसाद के अनुसार कश्यप को NSA के तहत हिरासत में लिया गया है। कश्यप को पांच अप्रैल को मदुरई जिला अदालत में पेश किया गया था। अदालत ने कश्यप को पंद्रह दिन के लिए न्यायिक हिरासत में भेजने का आदेश दिया, जिसके बाद कश्यप को मदुरई केंद्रीय कारागार भेजा गया था। manish kashyap के मामले में supreme court में शुक्रवार को सुनवाई हुई, जिसके बाद चीफ जस्टिस इस बात को लेकर हैरान रह गए कि आखिरकार इस व्यक्ति पर NSA क्यों, इस व्यक्ति पर इतना प्रतिशोध क्यों। जहां तमिलनाडु राज्य सरकार की तरफ से एक वकील कपिल सिब्बल ने इस बात का विरोध किया और कहा कि हमें समय चाहिए और NSA के तहत manish kashyap की गिरफ्तारी हुई है और ये सारे मामले एक साथ क्लब होकर patna हाईकोर्ट ना जाए, इसकी सुनवाई bihar में ना हो, इसकी कोशिश लगातार तमिलनाडु सरकार की तरफ से की जा रही है। हालांकि हाईकोर्ट माफ कीजिएगा हालांकि supreme court ने तमिलनाडु राज्य सरकार को नोटिस जारी कर जवाब मांगा है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। नमस्कार।